नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, वर्ग एक की ज्वाइनिंग लेटर आ गए हैं। देखते हैं, जैसे ही आप गूगल पे ऐसा टाइप करोगे टीआरसी ऑनलाइन टाइप करते ही आपके सामने एक ऐसा पेज ओपन होगा, ये वाला पेज ओपन होगा। इसके सबसे नीचे जाएँगे, ये लिखा है उच्च माध्यमिक शिक्षण विषयवार नियुक्ति आदेश। नियुक्ति आदेश जिसे आप ओके करोगे तो आपके सामने ऐसा पेज आएगा। इस पर आप क्लिक करोगे तो हिंदी का, इंग्लिश का, संस्कृत का, उर्दू का, मैथ का सबके विषयवार ज्वाइनिंग लेटर डले हैं। इसे टाइप करने के बाद कैप्चर कोड करोगे, ओके करने पर आपको ऐसा पेज ओपन होगा। इसमें लिखा है, क्या लिखा है हम देखते हैं अभी हाल। लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश भोपाल, भोपाल दिनांक तीस तीन दो हज़ार तेईस को ये आदेश आया है। इसमें लिखा है मध्य प्रदेश राज्य स्कूल शिक्षा सेवा शर्तें एवं भर्ती नियम 2018 के नियम चार पाँच ऑब्लिक चार का के अनुसार कर्मचारी चयन मंडल, इसका नाम बदल गया है, कर्मचारी चयन मंडल मध्य प्रदेश भोपाल द्वारा उच्च माध्यमिक शिक्षण पद हेतु आयोजित पात्रता परीक्षा परिणाम के आधार पर दिनांक उनतीस नौ दो हज़ार बाईस को विज्ञापन जारी किया गया था। कब किया गया था? बाईस को विज्ञापन जारी किया गया था। जारी विज्ञापन के अनुक्रम में मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा स्कूली सेवा शैक्षणिक संवर्ग के अंतर्गत निम्न अनुसार अभ्यर्थियों को उच्च माध्यमिक शिक्षण के पद पर हिंदी विषय में नियुक्त किया जाता है। ये अपन ने हिंदी विषय की निकाली है तो हिंदी विषय का इसमें लिखा है नियुक्त किया जाता है। आप जिस विषय के हो उस विषय की देख सकते हैं। इसमें ये नाम दिए हैं। नाम के बाद हम डॉक्यूमेंट पे जाते हैं। डॉक्यूमेंट इसमें आगे देखेंगे उच्च माध्यमिक शिक्षण, उच्च माध्यमिक शिक्षण में जनजातीय कार्य विभाग द्वारा, ये जनजातीय कार्य विभाग की है और आपकी एक सूची ये डली है। इसमें है आपका, सॉरी, इसमें है स्कूली शिक्षा विभाग द्वारा जारी है। ये एक स्कूली शिक्षा विभाग है, वो जनजाति की सूची डली है। इसमें हम डॉक्यूमेंट देखते हैं, डॉक्यूमेंट आपको क्या-क्या ले जाना है। सबसे लास्ट में जैसे ही आप जाओगे तो इसमें डॉक्यूमेंट की सूची दी है। सूची हम पढ़ के सुनाते हैं आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट ले जाना है। देखिए ये रही आपकी।
ये तो आप सभी को पता है कि जो आपका वेतनमान है पहले सत्तर प्रतिशत मिलेगा और द्वितीय वर्ष अस्सी प्रतिशत और तृतीय वर्ष आपका नब्बे प्रतिशत मिलेगा। इसके बाद परीक्षा अवधि तीस वर्ष की है, तीस तीस सॉरी तीन वर्ष के लिए लगाया, तीन वर्ष के लिए अस्थाई है, उसके बाद स्थायी हो जाएगी। इसके बाद हम देखते हैं, ये लिखा है तीन वर्ष की परीक्षा परिवीक्षा पर किया जाएगा, लेकिन सब लोग पक्के में हो जाते हैं। ये लाइन इतनी मुश्त नहीं है, आगे देखते हैं हम। ये लिखा है दिनांक तेईस सॉरी तीन चार दो हज़ार पाँच के प्रावधान अनुसार परिभाषित अंशदान पेंशन योजना लागू होगी। इसमें पेंशन योजना आपको लागू होगी। बीच में पेंशन बंद कर दी थी, लेकिन इसमें पेंशन आपको लागू होगी। इसमें आगे देखते हैं, पंद्रह दिवस के भीतर, ठीक है ना, स्थल पर उपस्थित होना है और आपके मूल दस्तावेज़ ले जाना है और तीन प्रति में सत्यापित प्रतियाँ ले जाना है। जो जो आपने डॉक्यूमेंट लगाए हैं, तीन सेट ले जाना है आपको, ठीक है ना। सत्यापित मूल दस्तावेज़ से जिला शिक्षा अधिकारी अथवा उनके द्वारा अधिकृत अधिकारी के समक्ष करवाए जाएँगे, सत्यापित करवाए जाएँगे। आगे लिखा है क्या क्या ले जाना है। सबसे पहले है नियुक्ति आदेश ले जाना है। दूसरे नंबर पे छः पासपोर्ट साइज़ के फ़ोटो, आधार कार्ड ले जाना है। नियुक्ति आदेश, छः पासपोर्ट साइज़ के फ़ोटो, आधार कार्ड अपना, ठीक है ना, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और मेल आईडी, मेल एड्रेस ले जाना है। आगे है जाति प्रमाण पत्र ले जाना है। तीसरे नंबर पे ये लिखा है जाति प्रमाण पत्र। जाति प्रमाण पत्र में आपको अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग और ईडब्ल्यूएस के नवीनतम प्रमाण पत्र ले जाना है। जो ईडब्ल्यूएस के नवीनतम प्रमाण पत्र ले जाना है। चौथे नंबर पे देखते हैं अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों द्वारा नवीनतम आय प्रमाण पत्र के साथ संलग्न प्रारूप में घोषणा पत्र ले जाना है ओबीसी वालों के लिए। पाँचवें नंबर पे है मूल निवासी प्रमाण पत्र ले जाना है। छठवें नंबर पे है, ठीक है, यदि आपने विकलांगता कोटे से फॉर्म डाला है तो आपको उसका सर्टिफिकेट ले जाना है। सातवें नंबर पे अतिथि अनुभव प्रमाण पत्र, यदि आपने अतिथि से डाला है तो अतिथि अनुभव प्रमाण पत्र ले जाना है। आठवें नंबर पे देखते हैं शासकीय सेवक की स्थिति में अनुविभागीय अनुमति, जैसे आप पहले से सर्विस कर रहे हैं तो उसके लिए आपको एनओसी सर्टिफिकेट ले जाना है। अगर एनओसी नहीं है तो विभागीय अनुमति ना होने की स्थिति में संबंधित विभाग को प्रस्तुत सेवा से त्यागपत्र की प्रति ले जाना है। यदि आपको आपके पास एनओसी नहीं है तो आपने जो त्यागपत्र दिया है उसकी प्रति आपको ले जाना है।
नौवें नंबर पे देखते हैं अभ्यर्थियों के शैक्षणिक प्रमाण पत्र, आपकी जो दस बारह की और जो आपकी बीएड वगैरह की अंक सूची है वो। इसके बाद है प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा जारी स्कोर का जो आप पास हो गए हैं उसकी आपकी नेट की अंक सूची ले जाना है। और अगले नंबर पे देखते हैं अपन संलग्न शपथ पत्र भी आपको ले जाना है। इसके बाद आप देखते हैं पंद्रह दिवस के भीतर मेडिकल बोर्ड का चिकित्सा प्रमाण पत्र, आपको मेडिकल बोर्ड का चिकित्सा प्रमाण पत्र ले जाना है। इसके अलावा आपको पुलिस वेरिफिकेशन प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। तो ये आपके रहे डॉक्यूमेंट, ये आपको डॉक्यूमेंट लेके जाना है। ठीक है, ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।